गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, क्लास दसवीं और अपने विषय गणित और प्रश्नावली 12.1 है। और 12.1 को करने से पहले अपनी जो इसकी बेसिक जानकारी है उसको अपने पहली वीडियो में कर चुके हैं। उसको देखते हुए, समझते हुए आप इस क्वेश्चन के सभी जो इस चैप्टर के जो सभी क्वेश्चन है इनके उत्तर आप आसानी से दे सकते हो। तो देखो पहला क्वेश्चन क्या दे रखा है, रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है कि जो वृत्त का केंद्र है वो वृत्त के डैश भाग में स्थित होता है। वृत्त का जो केंद्र है, अपने ये वृत्त बनाते हैं तो वृत्त का केंद्र कहाँ स्थित होता है, उसके अंत्य भाग में या बहिर्भाग में, उसके अभ्यंतर भाग में स्थित होता है। तो इसमें क्या आएगा, अभ्यंतर, मतलब अंत्य भाग में स्थित होता है। दूसरा क्वेश्चन, एक बिंदु जिसकी वृत्त के केंद्र से दूरी त्रिज्या से अधिक हो, त्रिज्या से अधिक हो और वह वृत्त में कहाँ स्थित होगा। अब देखो ये आपके पास वृत्त है और ये केंद्र से दूरी का है, उसने क्या कहा है, केंद्र से दूरी, केंद्र से दूरी त्रिज्या तक तो ये होगी, केंद्र से परिधि को मिलाते हैं तो ये क्या कहलाती है, त्रिज्या कहलाती है। लेकिन ये क्या कह रहा है, त्रिज्या से अधिक हो, अधिक हो तो वो कहाँ जाएगा, बाहर की तरफ जाएगा, यहाँ पे कहीं होगा कहीं भी। तो फिर ये वाला बिंदु कहाँ स्थित होगा, अभ्यंतर भाग में या बहिर्भाग में, बहिर्भाग में। क्या आएगा, बहिर्भाग में, कि जिसकी दूरी उसके त्रिज्या से अधिक होगी वह उसके बहिर्भाग में स्थित होगा। इसके बाद देखो वृत्त की सबसे बड़ी जीवा वृत्त का क्या होती है, मैंने आपको समझाया था कि वृत्त की सबसे बड़ी जीवा उसके केंद्र से गुजरती है और वही वृत्त का क्या होती है, व्यास होती है, वही वृत्त का व्यास होती है और उसके केंद्र से गुजरती है। एक चाप डैश होता है जब इसके सिरे एक व्यास के सिरे होते हैं। अब देखो व्यास ये रहा, व्यास के सिरे होंगे, व्यास मतलब केंद्र, केंद्र के दोनों सिरे जब, तो ये वाला चाप क्या कहलाता है, अर्धवृत्त। ये वाला चाप क्या कहलाता है, अर्धवृत्त कहलाता है जब इसके सिरे एक व्यास के सिरे होते हैं। क्या होता है, अर्धवृत्त होता है। इसके बाद देखो एक वृत्त जिस तल पर स्थित होता है उसे कितने भागों में विभाजित करता है। एक वृत्त जिस तल में स्थित होता है, एक बाहर का, एक अंदर का, एक और उसके ऊपर का, उसे तीन भागों में विभाजित करता है। कितने भागों में, तीन भागों में विभाजित करता है। इस क्वेश्चन में बड़ी गलती करते हैं, दो ही भाग मानते हैं, एक बाहर का एक अंदर का, लेकिन वह उसको तीन भागों में विभाजित करता है। कितने भागों में, तीन भागों में। इसके बाद देखो दूसरा क्वेश्चन है, सत्य असत्य करने हैं अपने को कि केंद्र को वृत्त पर स्थित किसी बिंदु को मिलाने वाला रेखाखंड, केंद्र को वृत्त पर स्थित, देखो कोई केंद्र है ये ऐसे केंद्र है वृत्त का, केंद्र से वृत्त पर स्थित किसी भी बिंदु को, वृत्त ये हो गया, मिलाने वाला रेखाखंड, ये वाला रेखाखंड क्या कहलाता है? कहीं भी मिला दो, ये हमेशा क्या कहलाएगी? त्रिज्या ही कहलाएगी ना। तो ये भी क्या कह रहा है? मिलाने वाला रेखाखंड वृत्त की त्रिज्या होती है। तो ये क्या हो गया? सत्य हो गया। क्या हो गया? सत्य। और इसके बाद दूसरा क्वेश्चन, एक वृत्त में समान लंबाई के, समान लंबाई की चार जीवाएँ होती है। चार लिख रहा था, चार जीवाएँ होती है, नहीं कितनी भी हो सकती है। कि आप ये वृत्त है, ये वाली जैसे तीन है, इधर से ऐसे भी तीन हो सकती है, ऐसे भी तीन हो सकती है, ऐसे भी हो सकती है, कितनी भी हो सकती है। तो ज़रूरी नहीं है कि चार ही होगी, तो अनंत हो सकती है। तो यह भी, यह क्या हो गया? गलत हो गया, असत्य हो गया। इसके बाद देखो, यदि एक वृत्त को तीन बराबर चापों में बांट दिया जाए तो प्रत्येक भाग दीर्घ चाप होता है। असत्य है। क्यों असत्य है? कि यदि दो भागों में बांटते तो एक भाग छोटा और एक बड़ा कह सकते थे अपने, लेकिन इसने क्या लिख दिया कि तीन बराबर, तीनों ही बराबर हैं, तो फिर कौन सा लघु होगा, कौन सा दीर्घ होगा? तो फिर कुछ भी नहीं होगा, सारे ही क्या होंगे? एक जैसे होंगे, कोई भी लघु नहीं होगा, कोई भी दीर्घ नहीं होगा। जिसने कहा है कि दीर्घ चाप होता है तो ये क्या हो गया? गलत हो गया। इसके बाद देखो चौथा क्वेश्चन की वृत्त की एक जीवा जिसकी लंबाई त्रिज्या से दुगनी हो वृत्त का व्यास है। वृत्त की एक जीवा है जिसकी लंबाई त्रिज्या से दुगनी होगी तो त्रिज्या से दुगना उसका व्यास होता है। त्रिज्या से दुगना की जो व्यास होता है वो क्या होता है? दो गुना त्रिज्या, त्रिज्या से दुगना उसका व्यास होता है। और व्यास जो केंद्र से गुजरता है व्यास है, व्यास भी एक प्रकार की जीवा है, तो ये क्या हो गया? सत्य हो गया। इसके बाद देखो कि वृत्त एक समतलीय आकृति है। समतलीय आकृति का मतलब हो गया कि जिसको अपने समतल पर बना सकते हो, कागज पर जिसको अपने बना सकते हैं। तो क्या आपने किसी भी कागज पर वृत्त की आकृति खींच सकते हैं? तो हाँ, अपने खींच सकते हैं। तो फिर वृत्त क्या होगी? एक समतलीय आकृति होगी, क्योंकि हम इसको खुद बना सकते हैं किसी भी कागज कॉपी पर। इस टू डी है, इसकी तीन बीमारी नहीं है, एक एक्स अक्ष एक वाई अक्ष लेते हुए अपने इसको बना सकते हैं। तो यह क्या है? एक समतलीय आकृति है। इसके बाद देखो कि एक तल पर स्थित उन बिंदुओं का समूह जो उसी तल में एक स्थिर बिंदु से अचर दूरी पर होते हैं व्यास कहलाता है। तो देखो एक तल पर स्थित उन बिंदुओं का समूह जो उसी तल के एक स्थिर बिंदु से, एक तल पर बिंदुओं का कोई समूह है, कितने भी बिंदु ले लो, और उसी तल में किसी एक बिंदु से उन सभी एक दूरी है वो अचर है, अचर का अर्थ है कि निश्चित है, तो इन बिंदुओं का समूह होगा जो इनकी सभी की दूरी सेम होगी इस बिंदु से, तो फिर ये किसकी आकृति बनाएँगे? वृत्त की आकृति बनाएँगे। ये क्या बनाएँगे? वृत्त की आकृति बनाएँगे। लेकिन ये क्या कह रहा है कि व्यास कहलाता है, व्यास नहीं कहलाता, वृत्त कहलाता है। तो ये भी क्या हो गया? असत्य हो गया।
इसके बाद वह जीवा जिस पर केंद्र स्थित हो त्रिज्या कहलाती है। जीवा त्रिज्या नहीं कहलाती, जीवा क्या कहलाएगी? जिस पर केंद्र स्थित हो व्यास कहलाएगी, त्रिज्या का दुगुना कहलाएगी। व्यास जो केंद्र से गुजरती जीवा है वह क्या होती है? वृत्त का व्यास होती है, त्रिज्या नहीं होती। त्रिज्या कभी भी जीवा नहीं होती, व्यास जीवा होता है। हर व्यास क्या होता है? जीवा होता है। तो आपकी ये बारह पॉइंट एक जो प्रश्नावली है पूरी हुई। धन्यवाद।